नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं और ये सीरीज़ होगी वन दरोगा के एग्जाम के लिए। आपको पता है आयोग ने हाल ही में एक नोटिस जारी किया था जिसके तहत उसने बताया कि 16 से 26 जुलाई के बीच आपका जो वन दरोगा का एग्ज़ाम है वो प्रस्तावित है। तो हम इस सीरीज़ को शुरू कर रहे हैं। प्रैक्टिस सीरीज़ है, प्रैक्टिस सेट है, इसमें केवल साइंस के क्वेश्चन होंगे क्योंकि यहीं से क्वेश्चन वहाँ पर पूछे जाने हैं। आज के वीडियो में मैंने केमिस्ट्री से 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लिया है और आपको इनको सॉल्व करना है और एंड में आपको अपना स्कोर कमेंट करके बताना है कि इन 50 में से आपका कितना स्कोर यहाँ पे रहा। इन क्वेश्चंस को हम देखेंगे, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ देखेंगे, आपके बहुत सारे जो कॉन्सेप्ट हैं वो भी यहाँ पे क्लियर होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और ये सीरीज़ हमारी तभी कंटिन्यू रह पाएगा जब आप इसको अच्छे से सपोर्ट करेंगे, इसको लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, ठीक है, तो ही इसके मैं अगले पार्ट्स बनाऊंगा अगर आपको ये पसंद आता है। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आज का, आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे माना जाता है? तो आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक यानी कि फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री या फादर ऑफ केमिस्ट्री किसको कहते हैं? ये कहा जाता है ऑप्शन डी एंटोनी लेवोजियर को कहा जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, father of chemistry Antoine Lavoisier को कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, दो या दो से अधिक तत्वों को एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोजित किया जाता है तो इस प्रकार बने नए पदार्थ को क्या कहते हैं? जब हम दो या दो से अधिक तत्वों को आपस में मिला देते हैं तो हमें जो मिलता है हमें कंपाउंड मिलता है, यानी कि हमें यौगिक मिलता है। देखिए जो तत्व होता है वो एक ही प्रकार के परमाणुओं से बना होता है, ठीक है, और जब हम दो या दो से अधिक तत्वों को मिला दें तो हमें कंपाउंड मिलता है। अगला है, दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने पर हमें क्या मिलेगा? देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है किसी भी अनुपात में, तो अगर हम किसी भी अनुपात में शुद्ध पदार्थ, शुद्ध पदार्थों का मतलब हो गया यहाँ पे उसमें तत्व भी हो सकते हैं, उसके अंदर यौगिक भी हो सकते हैं। दो या दो से अधिक तत्वों को मिला दो या यौगिकों को मिला दो तो आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा मिश्रण। किसी भी अनुपात में अगर हम फिक्स अनुपात में मिलाते हैं तो हमें कंपाउंड मिलता है, और अगर हम किसी भी अनुपात में मिला दें तो हमें मिक्सचर मिलता है, मिश्रण मिलता है। विज्ञान के संदर्भ में निम्न में से कौन सा गुण मिश्रण का नहीं है? मिक्सचर का गुण यहाँ पे कौन सा नहीं है? तो जो ऑप्शन ए है ये हमारा राइट आंसर है। इसकी संरचना नियत होती है, नियत नहीं होती है क्योंकि जब हम मिक्सचर बनाते हैं तो किसी भी अनुपात में हम दो कंपाउंडों को मिला लेते हैं या दो हम जो हमारे तत्व होते हैं उनको मिला देते हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, जब हम कंपाउंड बनाते हैं तो उसमें केवल दो या दो से ज़्यादा तत्वों को मिलाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला है, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं क्या कहलाते हैं? तो ऐसे तत्वों को हम उपधातु कहते हैं, इंग्लिश में जिन्हें हम मेटालॉइड्स कहते हैं, ठीक है। हमारे पास तीन प्रकार के होते हैं, एक मेटल्स होते हैं, एक नॉन मेटल्स होते हैं और तीसरे होते हैं मेटालॉइड्स। तो उपधातु उनको कहा जाता है जिसमें धातु और उपधातु, धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं।
निम्न में से कौन धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक होता है? तो धातु जो होते हैं वो विद्युत के विद्युत के सुचालक होते हैं, लेकिन एक ऐसा धातु है जो विद्युत का कुचालक है। कौन सा है? वो है ऑप्शन सी लेड। तो सीसा क्या है? सीसा एक धातु है और ऐसा धातु है जो विद्युत का कुचालक होता है। ठीक है, देखिए जो हमारे धातु और अधातु हैं इनसे दो क्वेश्चन और बनते हैं जो इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। देखिए ऐसा कौन सा धातु है जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है? तो वो है मरकरी। ठीक है, मैंने पूछा धातु, कौन सा धातु है जो रूम टेम्परेचर में लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है? तो वह है मरकरी। अगर पूछेगा कौन सा अधातु है जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है तो वो है ब्रोमीन। ठीक है, तो ये दोनों याद रखना है, पूछे जाते हैं। निम्न में से किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? तो इनमें से कौन से जो हमारे नॉन मेटल्स हैं उनमें धातुई जैसी चमक पाई जाती है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए ग्रेफाइट और ऑप्शन बी आयोडीन, यानी कि उपयुक्त दोनों हमारे यहाँ पे सही आंसर होंगे। ठीक है, इन दोनों में धातुई चमक पाई जाती है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगला है, निम्न में से कौन सा एक उपधातु है? तो उपधातु आपने बताना है इनमें से कौन सा है, यानी कि जिसमें मेटल्स और नॉन मेटल दोनों के गुण पाए जाते हैं, तो वो है हमारा ऑप्शन बी जर्मेनियम। देखिए जर्मेनियम, सिलिकॉन, ये हमारे इंपॉर्टेंट कुछ उपधातु हैं, ये आपको याद रखने हैं। अगला है जल एक यौगिक है, क्योंकि देखिए जल जो है एक कंपाउंड है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। कई बार क्वेश्चन बन जाता है कि जल क्या है, एयर क्या है, तो अभी मैं आपको एक लिस्ट बताऊंगा जहां पर मैंने लिखा है कि कौन सी चीज़ कौन सी है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। जल एक यौगिक है क्योंकि इसमें रासायनिक बंधों से जुड़े हुए दो भिन्न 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 तत्व होते हैं। ठीक है, और यौगिक क्यों है जल? जल का फॉर्मूला क्या है? जल का फॉर्मूला है H2O। हमने ऊपर यौगिक की परिभाषा पढ़ी कि जब हम दो या दो से अधिक तत्वों को एक निश्चित अनुपात में मिला दें तो हमें कंपाउंड मिलता है, यौगिक मिलता है। तो देखिए हर बार जल का फॉर्मूला यही रहेगा, दो हमारे एटम जो होंगे वो हाइड्रोजन के होंगे, एक हमारा जो अणु होगा वो ऑक्सीजन का होगा। ठीक है, इसीलिए ये क्या है, कंपाउंड है। कौन सा पदार्थ प्रकृति में तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? तो कौन सा पदार्थ है जो तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? सॉलिड, लिक्विड, गैस, तो एक ही पदार्थ है H2O। ठीक है, ये इस तरीके से लिखा गया है यहाँ पर। तो H2O यानी कि वाटर एक ऐसा पदार्थ है जो तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। वाटर से दो तीन क्वेश्चन है जो बनते हैं। आपका पहला बनता है जो हमारा वाटर है इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो क्या है? तो इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है ये होता है 100 डिग्री सेल्सियस, आपको पूछा जा सकता है। ठीक है, और वाटर जब हम लिक्विड फॉर्म में हो गया तो वाटर है, बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस हो गया, लेकिन अगर ये बर्फ़ की फॉर्म में है तो ये पूछा जाता है इसका गलनांक कितना होगा, यानी कि इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है वाटर का, बर्फ़ का, वो होता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो ये दोनों बातें पूछी जाती हैं। अगला है स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है जबकि वायु क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार ये रिपीट हुआ है हर लगभग एग्जाम के अंदर, जहां पे भी साइंस पूछी जाती है एसएससी जैसे, तो वहां पर भी ये पूछा जाता है। एयर क्या है? एयर एक मिक्सचर है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, एयर क्या है? एक मिक्सचर है, ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा।
अगला है निम्न में से कौन ना तो तत्व है और ना ही यौगिक है। तो देखो ना तो एलिमेंट है ना कंपाउंड है, यानी कि वो मिक्सचर होगा। और अभी हमने ऊपर बात करी एयर क्या है, एक मिक्सचर है। अब यहाँ पे मैं आपको कुछ बातें बताता हूँ, इनको आपको याद रखना है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। यौगिक कौन कौन से हैं इंपॉर्टेंट जो पूछे जाते हैं। देखिए जल, वाटर क्या है, एक यौगिक है। रेत, रेत क्या है, यौगिक है। ब्लीचिंग पाउडर ये भी एक यौगिक है और एमोनिया ये एक यौगिक है। बहुत सारे होते हैं लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में बार बार आते हैं। अगर हम मिश्रण की बात करें तो वायु बहुत बार आती है, मिक्सचर है। कांच, पीतल, इस्पात, बारूद, मृदा, समुद्री जल, ये सभी के सभी मिक्सचर होते हैं। अगर हम तत्वों की बात करें तो कोयला, हीरा, सोडियम, ये सभी क्या हैं, ये हमारे तत्व हैं। अगला है पदार्थ की चतुर्थ अवस्था कौन सी है। देखिए पदार्थ की मुख्यतः तीन वो अवस्थाएं होती हैं, लेकिन अगर पूछेगा कितनी होती हैं कुल मिलाकर तो इसकी पांच अवस्थाएं होती हैं। तीन तो होती हैं सॉलिड, लिक्विड, गैस, चौथी होती है इसकी अवस्था प्लाज्मा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, पदार्थ की चौथी अवस्था को क्या कहते हैं, प्लाज्मा कहा जाता है। पदार्थ की वह अवस्था कौन सी है, कौन सी इसको बोल देना, ठीक है, कौन सी है जिसे बहुत ही कम घनत्व वाली गैस की अत्यंत कम तापमान के तहत ठंडा करके प्राप्त किया जा सकता है। तो बहुत ज़्यादा ठंडा करके हमें जौन सी अवस्था मिलती है किसी पदार्थ की, वो होती है पदार्थ की पांचवी अवस्था, जिसे बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट कहा जाता है। तो ये आपको याद रखना है, चौथी अवस्था प्लाज्मा है, पांचवी अवस्था बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट है। ठीक है, विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह सर्वप्रथम किसने कहा था? तो यह जो सबसे पहले बताया था कि जो भी पदार्थ बने ये छोटे-छोटे एटम से मिलकर बने हैं, ये बताया था कणाद ने। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। अगला है परमाणु अभाज्य है, यह निम्नलिखित में से किसने प्रस्तावित किया था? तो ये किसने बताया था कि जो एटम है ये अभाज्य है, इसे और ज़्यादा हम टुकड़ों में नहीं बांट सकते, एटम ही सबसे छोटा पार्टिकल है, ये बताया था डाल्टन ने। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत किसने प्रस्तावित किया था? परमाणविक सिद्धांत यानी कि जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है वो किसने दिया था? तो ये दिया था डाल्टन ने। बहुत से लोगों ने दिया, लेकिन जो सबसे ज़्यादा प्रमाणिक माना जाता है और सबसे ज़्यादा जिसको यूज़ किया जाता है वो है डाल्टन का ही है। ठीक है, तो पदार्थ का जो परमाणविक सिद्धांत है, एटॉमिक स्ट्रक्चर है, वो किसने दिया है? डाल्टन ने दिया है। तो ये आपको याद रखना है। अगला है परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया? तो परमाणु संरचना का जो मॉडल है ये विकसित किया था बोहर और रदरफोर्ड ने। ये भी आपको याद करना है। ठीक है, अगर बोलेगा एटॉमिक स्ट्रक्चर किसने दिया था, उसके बारे में सबसे पहले किसने बताया था, तो वो बताया था हमारे डाल्टन ने। बाद में उसको और ज़्यादा विकसित किया, उसके बारे में पूरा मॉडल तैयार कराया किसने? बोहर और रदरफोर्ड ने। अगला है किसी परमाणु के लिए प्लम पुडिंग मॉडल किसके द्वारा दिया गया था? तो प्लम पुडिंग मॉडल ये किसके द्वारा दिया गया? तो यह जे जे थॉम्सन के द्वारा दिया गया। तो ऐसे मॉडल पूछे जाते हैं कि ये किसने दिया है, ठीक है, ये आपको याद करना है, जे जे थॉम्सन।
परमाणविक नाभिक की खोज किसने करी थी? यानी कि न्यूक्लियस जो होता है, न्यूक्लियस ऑफ एटम, ठीक है, उसकी खोज किसने करी? यानी कि एटम का जो केंद्रक होता है उसकी खोज किसने करी? तो वो किसने करी थी? रदरफोर्ड ने करी थी। तो बीसवें क्वेश्चन का जो हमारा आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, ठीक है, रदरफोर्ड। परमाणविक नाभिक यानी कि जो न्यूक्लियस ऑफ एटम होता है इसकी खोज रदरफोर्ड ने करी और इसी ने बताया कि जो एटम का केंद्रक होता है, सेंटर होता है, उसके अंदर हमारे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है, और इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं इलेक्ट्रॉन। तो ये ध्यान रखना, कई बार पूछा जाता है कि नाभिक के केंद्रक में कौन-कौन होते हैं, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के केंद्रक के बाहर होता है, ठीक है, चक्कर लगाता हुआ इसके। नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने करी थी? यानी कि जो नाभिक होता है, न्यूक्लियस होता है, इसके पॉजिटिव होने की खोज, ये पॉजिटिवली ये चार्ज होता है, इसकी खोज किसने करी थी? तो ये खोज करी थी रदरफोर्ड ने ही, ठीक है, तो ये भी आपको याद करना है। अगला है, एक परमाणु के तीन आधारभूत अवयव कौन-कौन से हैं? तो एटम के तीन जो हमारे इंपॉर्टेंट या बोल सकते हैं कि जो बेसिक एलिमेंट्स हैं वो कौन-कौन से हैं एटम के? तो तीन ही होते हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और अभी हमने ऊपर बात करी कि जो नाभिक होता है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है। क्यों होता है? देखिए नाभिक के केंद्रक में कौन-कौन से होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। न्यूट्रॉन कैसा होता है? न्यूट्रॉन न्यूट्रल होता है, इसमें कोई भी चार्ज नहीं होता। प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज होता है तो न्यूक्लियस भी कैसा होगा? पॉजिटिवली चार्ज होगा। परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं। तो देखिए क्वेश्चन बन गया, आपको ऐसे क्वेश्चन सीधा पूछा जाता है कि परमाणु के नाभिक में कौन से कण होते हैं, तो नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, याद रखना, इलेक्ट्रॉन उसके बाहर से चक्कर मारता है। परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में स्थित होते हैं? तो एटम के अंदर कौन से मूल एलिमेंट्स हैं जिनकी संख्या समान होती है, ये आपने बताना है। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, यानी कि जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने ही नंबर ऑफ हमारे प्रोटॉन्स होते हैं, ठीक है। अगला है, निम्न में से कौन एक अस्थायी कण है? तो इनमें से कौन है जो एक अस्थायी कण है, टेम्पररी है, तो वो है न्यूट्रॉन, ठीक है। जो हमारे प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन है वो परमानेंट है, अस्थायी कण कौन सा है? न्यूट्रॉन है। अगला है, निम्न में से कौन एक आवेश रहित कण है? तो अभी हमने ऊपर बात करी आवेश रहित यानी कि जो न्यूट्रल होता है वही हमारा न्यूट्रॉन होता है, ठीक है, ऑप्शन सी। तो आसान क्वेश्चन है काफ़ी सारे, आप आराम से इनको कर लेंगे उम्मीद करता हूँ, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता है? यानी कि परमाणु क्रमांक अगर हम बात करें तो कौन बताता है? तो परमाणु क्रमांक यानी कि जो एटॉमिक नंबर होता है वही हमारा प्रोटॉनों की संख्या होती है। यानी कि अगर हमें किसी भी तत्व का एटॉमिक नंबर ज्ञात करना है तो अगर हमें यह पता चल जाए उसके अंदर प्रोटॉनों की संख्या कितनी है तो हम एटॉमिक नंबर बता सकते हैं, ठीक है।
अगला है वर्ष अठारह सौ सत्तानवे में इलेक्ट्रॉन की खोज किसने करी थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज ये करी थी जे जे थॉम्सन ने अठारह सौ सत्तानवे में करी। और कई बार पूछा जाता है कि इलेक्ट्रॉन में जो आवेश होता है, जो चार्ज होता है, वो कितना होता है? तो ये होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb इसका चार्ज होता है। तो ये आपको याद रखना है। अगर हम बात करें प्रोटॉन की, तो हमने बोला कि ये दोनों बराबर ही होते हैं लगभग, तो प्रोटॉन का भी यही चार्ज होता है, लेकिन बस ये माइनस नाइनटीन है, प्रोटॉन प्लस नाइनटीन कोलाम होता है। ठीक है, बस इतना चेंज होता है। अगला है इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज किसने करी थी? तो इलेक्ट्रॉन देखिए एक पार्टिकल के रूप में भी कार्य कर सकता है, संचार कर सकता है और एक तरंग के रूप में भी काम कर सकता है। ठीक है, तो ये बताया था किसने? डी ब्रोगली ने। तो पूछा जाता है द्विप्रकृति किसकी है? इलेक्ट्रॉन्स की है, जो एक पार्टिकल के तौर पर भी है और एक हमारे वेव के तौर पर भी है, तरंग के तौर पर भी है। निम्न में से किन पार्टिकल कणों में कणीय तरंग की द्विप्रकृति पाई जाती है? तो देखिए आ गया ना यहाँ पर क्वेश्चन, कण भी है और तरंग भी है, तो द्विप्रकृति पाई जाती है इलेक्ट्रॉन्स में। और बताया किसने था? डी ब्रोगली ने। प्रोटॉन की खोज किसने करी थी? देखिए प्रोटॉन की जो खोज करी थी ये गोल्डस्टीन ने करी थी। बहुत बार इसको रदरफोर्ड भी कहा जाता है कि इसकी खोज रदरफोर्ड ने करी थी, लेकिन अगर आप एक्चुअल में देखें तो गोल्डस्टीन ने अठारह सौ छियासी में प्रोटॉन की खोज करी थी। ठीक है, और बाद में उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ बीस के टाइम पर जो रदरफोर्ड आए उन्होंने बताया कि जो प्रोटॉन है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है, इसीलिए उन्हीं को ज़्यादा श्रेय दिया जाता है प्रोटॉन की खोज करने का, प्रोटॉन का नामकरण करने का। नामकरण रदरफोर्ड ने ही किया था, लेकिन खोज गोल्डस्टीन ने करी थी। तो अगर आपको ऑप्शन में इस तरीके के मिले तो आप गोल्डस्टीन पर टिक करें, अगर आपको रदरफोर्ड भी ऑप्शन में मिले, गोल्डस्टीन भी मिले, तो फिर भी आप गोल्डस्टीन को ही टिक करें। रदरफोर्ड को केवल तब करें जब ऑप्शन में गोल्डस्टीन ना हो। अगला है पॉजिट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? पॉजिट्रॉन ये इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल होता है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण कौन होता है, एंटी पार्टिकल कौन होता है, तो ये होता है पॉजिट्रॉन, और इसकी खोज करी थी एंडरसन ने। पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? तो वही क्वेश्चन आ गया, ये इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण होता है। द्रव्यमान संख्या किसका योग होता है? तो जो द्रव्यमान संख्या है हमारी, यानी कि जो मास नंबर है, मास नंबर क्या होता है? देखिए किसी भी एलिमेंट्स की दो चीज़ें होती हैं, या तो एटॉमिक नंबर होता है, एटॉमिक नंबर को Z से संबोधित किया जाता है, और एक होता है हमारा मास नंबर जिसको हम A से संबोधित करते हैं। तो यहाँ पर पूछ रहा है मास नंबर क्या होती है। मास नंबर होता है हमारा प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों का योग, उसी को हम मास नंबर कहते हैं। तो 34 का आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, इसको भी मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए कोई हमारा पार्टिकल है एक्स, इसका अगर हम बात करें तो जो नीचे लिखा जाता है वो एटॉमिक नंबर होता है। अगर मैं यहाँ पर 10 लिख दूँ और यहाँ पर मैं 20 लिख दूँ तो ये क्या है इसका, ये एटॉमिक नंबर है, यानी कि ये नंबर ऑफ प्रोटॉन है। अभी हमने ऊपर बात करी तो ये नंबर ऑफ प्रोटॉन, अगर आपको पूछा जाए, आपको इस पार्टिकल बना के दे दे कोई और आपको एग्जाम में पूछा जाए इसके अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने होंगे, तो आपने यहाँ पे देखना है, यही इसका एटॉमिक नंबर है, यही इसका नंबर ऑफ प्रोटॉन है। अगर हम इसकी बात करें जो ये ऊपर बीस लिखा है, तो इस बीस के अंदर हमारे जो है प्रोटॉन भी हैं और न्यूट्रॉन भी हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमने वहाँ पे देख लिया कि प्रोटॉन कितने थे, प्रोटॉन 10 थे, तो आप न्यूट्रॉन देख सकते हैं कि न्यूट्रॉन यहाँ पे 10 हैं। तो इस तरीके से आप इनको याद रखें, पूछा जा सकता है, आपको निकालने के लिए आ सकता है, आपको कोई भी एलिमेंट दे देगा, इस तरीके से लिख कर पूछेगा इसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स बता दो, ठीक है। अब आपको यहाँ से सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएंगे, क्योंकि जो मैंने आपको एग्जांपल दिया अभी, अगर आपने उसको अच्छे से समझ लिया, अब आपके जितने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं वो सारे बन जाएंगे। देखिए, किसी तत्व के रासायनिक गुण किस पर निर्भर करते हैं, तो किसी भी एलिमेंट के जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, तो ये डिपेंड करती है ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर है, परमाणु संख्या के ऊपर, यानी कि एटॉमिक नंबर के ऊपर। और एटॉमिक नंबर को जेड से डिनोट किया जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है कई बार, ठीक है। और कुछ जो एलिमेंट्स हैं उनके आपको एटॉमिक नंबर याद रखने हैं, जैसे कि हाइड्रोजन हो गया, कार्बन हो गया, इनके आपको एटॉमिक नंबर पढ़ के जाने हैं कि पेपर में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। हाइड्रोजन का वन होता है, कार्बन का सिक्स होता है, इस तरीके से ऑक्सीजन एट होता है। तो कम से कम बीस तक आपको याद करने हैं। किसी तत्व का परमाणु भार ज्ञात करने के लिए निम्न में से किसके साथ उस तत्व के परमाणु भार की तुलना की जाती है, तो जो तुलना की जाती है वो हाइड्रोजन के साथ की जाती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर होगा। जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उनमें क्या पाया जाता है, तो जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उनमें विपरीत चक्रण पाया जाता है, क्योंकि दोनों जो है वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं और नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को क्या करता है, अपोज करता है। अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, यानी कि जो थ्योरी ऑफ अनसर्टेनिटी है वो किसने दी थी, तो वो दी थी हाइजेनबर्ग ने। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाता है तो क्या होता है, तो जब कोई इलेक्ट्रॉन हाई क्लास से लोअर क्लास में जाता है तो उस समय ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। 39 का आंसर होगा यहाँ पर ए, ठीक है, ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। एक तत्व के परमाणु में 19 प्रोटॉन हैं और 20 न्यूट्रॉन हैं, इसके द्रव्यमान संख्या बता दो। तो मैंने आपको बताया मास नंबर यानी कि इसको हम डिनोट करते हैं ए से, और इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन करते हैं। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा 39। अगर मैं आपको पूछूं यहाँ पर कि इसका एटॉमिक नंबर बता दो, तो एटॉमिक नंबर वही होगा जितने इसमें प्रोटॉन होंगे, एटॉमिक नंबर इसका 19 होगा। तो दोनों चीज़ें आप ज्ञात कर सकते हो, ठीक है। दो परमाणुओं को समस्थानिक कहा जाता है यदि, समस्थानिक यानी कि आइसोटोप्स, ठीक है। तो आइसोटोप भी आपके सिलेबस में दिया गया है, वहां से भी मैंने कुछ प्रश्न यहाँ पे लिए हैं। अगर हम बात करें दो परमाणु को समस्थानिक कहा जाता है, कब कहा जाता है उन्हें आइसोटोप्स, जब उनमें जो एटॉमिक नंबर होता है वो सेम होते हैं, लेकिन जो मास नंबर होता है वो डिफरेंट होता है, यानी कि एटॉमिक नंबर सेम होंगे, मास नंबर डिफरेंट होंगे, वो आइसोटोप्स होता है। और जहाँ पे ये प्रोसेस उल्टी हो जाती है, यानी कि mass number same, atomic number जो है वो डिफरेंट, वहाँ पे वो हमारे आइसोबार्स हो जाते हैं, ठीक है, आइसोबार समभारक जिनको कहा जाता है।
किसी तत्व के समस्थानिकों के बीच अंतर किन की भिन्न संख्या की उपस्थिति के कारण होता है? तो किसकी भिन्न स्थिति के संख्या के कारण होता है, यहाँ पर यह पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी, न्यूट्रॉन की संख्या के कारण। क्योंकि देखिए हमने बोला मास नंबर डिफरेंट होगा, एटॉमिक नंबर सेम होगा। अगर एटॉमिक नंबर सेम है यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन क्या होंगे, वो सेम है, तो जो परिवर्तन आ रहा है वो केवल न्यूट्रॉन्स में परिवर्तन आ रहा है। हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी है, यानी कि जो हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हैं वो कितने हैं, तो उनकी संख्या है तीन पूछी जाती है। ठीक है, हाइड्रोजन के कुल आइसोटोप कितने हैं, तीन आइसोटोप हैं। कौन कौन से हैं यहाँ पर देखते हैं। हाइड्रोजन के रेडियो एक्टिव सक्रिय समस्थानिकों को कहते हैं। तो इसके देखिए कौन से, जिसका रेडियो एक्टिव जो इसका आइसोटोप्स है वो कौन सा वाला है, इसके तीन हैं, इनमें से रेडियो एक्टिव वाला कौन सा है वो यहाँ पर पूछ रहा है। तो right answer option D tritium. ठीक है, इसके अलावा ड्यूटेरियम और प्रोटियम ये दोनों भी हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हैं, लेकिन अगर पूछेगा रेडियो एक्टिव वाला कौन सा है वो ट्राइटियम है। सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक किसके पाए जाते हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा किस पदार्थ के आइसोटोप्स होते हैं, तो वो है हमारा ऑप्शन सी पोलोनियम। इसके कुल 27 आइसोटोप्स होते हैं, ये मैक्सिमम है। चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए रेडियो एक्टिव आयु अंकन में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? तो अगर हम चट्टानों की आयु ज्ञात करने की बात करें तो उसमें यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है, और जब जीवाश्म की आयु ज्ञात करनी हो तो उसमें कार्बन डेटिंग का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, परिसंचरण परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के की स्थिति का पता लगाने के लिए किस आइसोटोप का प्रयोग किया जाता है? तो परिसंचरण में यानी कि जो हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, जब वहाँ पे रक्त का थक्का जम जाता है तो उसकी स्थिति का पता लगाने के लिए हम सोडियम 24 Na twenty four का प्रयोग करते हैं। ये आपको याद करना है, ठीक है। रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाने वाला रेडियो आइसोटोप कौन सा है? तो जब हम रक्त कैंसर यानी कि कैंसर के लिए कौन सा आइसोटोप का प्रयोग किया जाता है तो कोबाल्ट 60। और बहुत बार पूछा जाता है कि हम इसका प्रयोग क्यों करते हैं, क्योंकि कोबाल्ट 60 जो है ये गामा किरणें उत्सर्जित करता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कौन सी किरणें उत्सर्जित करता है, ये गामा किरणों को उत्सर्जित करता है। समस्थानिकों में क्या होता है? तो समस्थानिकों में हमारे जो होते हैं, जो हमारे आइसोटोप्स होते हैं, राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि उनमें जो होते हैं अलग अलग फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं और समान केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। यानी कि जो हमारे आइसोटोप्स हैं, अगर मान लीजिए एक्स और वाई ये दोनों क्या हैं, एक दूसरे के आइसोटोप्स हैं, तो इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ तो डिफरेंट होंगी लेकिन केमिकल प्रॉपर्टीज़ दोनों की सेम होंगी, ये इसका मतलब है। आज का अंतिम प्रश्न है, सभी अम्ल धातुओं से प्रतिक्रिया कर कौन सी गैस निकालते हैं? तो जितने भी हमारे मेटल्स हैं, जब ये जो हमारे मेटल्स हैं जब वो एसिड के साथ रिएक्शन करते हैं तो कौन सी गैस निकलती है? तो निकलती है हाइड्रोजन। और बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर रिपीट हुआ है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साइंस को लेकर, केमिस्ट्री को लेकर। यहाँ पे उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे आने वीडियोस इसी बात पर डिपेंड करती है आप इसको कितना ज़्यादा पसंद करते हैं। Thank you friends.